डॉक्टर ए इश्वर नू स्वरूप होए छे, जारे पन आपनू शरीर तकलीफ मा होए छे, त्यारे आपने इश्वर औने डॉक्टर बन्ने नी जरूर होए छे, अने आपने हमेशा एक सारा डॉक्टर नी शोध मा होई ये छी, जे आपने पूरू औने सचोट मागदशन पे अने आपनी बिमारियों अने तकलीफ होने दूर करें तो तमारी माटे हुँ लेइन ने आवी रही चो एक माहीती पूर्वक शोग धक्कुड डॉक्टर्स हेलो फ्रेंज, केम छो तमें? आजे हुँ तमारू स्वागत करूँ छू मारा शो माजे नू नाम चे तक गुड डॉक्टर्स शो हुँ छू डॉक्टर जंकना मैश्वरी, एक होमेपेथ एन आई थरापिस्ट आजे हुँ स्वागत करूँ चू डॉक्टर पार्थ मार्कर्स नू जे एक होमेपेथ, टीचर, ओथर, म्यूजिक थेरापिस्ट, मेडिटेशन गाइड एन लाइफ कांसलर छे कुजरात ना जानीता अने अमदावाद ना स्रेश्ट, डॉक्टर मार्कर्स होमियो क्लिनिक ना फाउंडर, डॉक्टर पार्थ मार्कर्स आजे उमनु स्वागत करूँ छू अने साथे उं स्वागत करूँ छू एमना वाइव दॉक्टर ग्रीवा मार्कर्स नू जे एक निश्णात होमेपेच छेला 10 वरस्ती होमेपेची प्रैक्टिस करी रहा छे तेक रह की ग्रांड मास्टर एंड हीलर एंड टीचर अने फीमेल एंड चाइल्ड हैज्ट एजुकेटर अने डॉक्टर मार्कर्स होमेपेची क्लिनिक ना को फाउंडर तरीके डॉक्टर ग्रीवा मार्कर्स नू आज इंग हार दीक स्वागत करूँ छू नमस्ते आज नू आपनू टॉपिक छे लाइफस्टाइल डिजीज आने होमेपेथी ए टॉपिक पर जईए एना ती पहला हूं डॉक्टर पार्थ ने ए सवाल पूछी इसके गुजरात नू जे अगरणे अने अमदार नू स्रेस्ट होमेपेथी क्लिनिक बनावानी आपनी जे ते स्वाभवी क्रिते ज्यार्थी शरुवात था इने त्यार्थी एकज बात मनमा हती के होमेपेथी चिकित्सा पद्धती ने लईने जे कई पन स्रेस्ट दर्दियों माटे थाई शके औने जेटलू वधारे एडवांस थाई शके समयने अनुरूप थाई शके ए प्रमाने प मेलेरिया ना जीवानों फाटी निकड़ा होए तो एक मोल्डन मेडिसिन वाड़ी व्यक्ति हो एलोपेथी वाड़ी व्यक्ति शू काम करे तो के ये वो प्रहत्न करे के व्यक्ति ने मेलेरिया ना लक्षण जाए व्यक्ति ना मेलेरिया व्यक्ति माथी दूर थाए पन एक व्यक्ति ने जो एक काम सौँपाई हुआ, तो ए मिलेरिया नी दवा तो आपेज, पन साथे साथे जे व्यक्तियों जियां रे चे, यह बार जे खाबोचियू बराई चे ने, एक खाबोचियू पन दूर करें, यह ले मिलेरिया ना केसीस पन गटें, जियारे या वात सामडी कि जो हेल्थ कोई व्यक्ति ना जीवन मां जो डॉक्टर बनीने डिफरेंस पेदा करवो है, तो एक होमियोपैद बनीने करवो, जे थी व्यक्ति नो रोग एक जड़मूर मां थी दूर, अन्ने माटे क्लिनिक ने डेवलप करता गया, दर एक आवेला केसीस नी अंदर साथे पर पूर्ती हार्मनी साथे काम करवो, कि क्या सुधी ये लोको करी शके चे, क्या होमियोपैद थी कॉम्प्लीमेंट करी शकाए चे आकी वात ने, अन्ने बद्दू साइंटिफिक प्लेटफोर्म ने साथे राकी ने, वी स्टार्टेड वर्किंग, एनी साथे साथे हेल्थ एज्यूकेशन ने पन पारेलल महत्वा आपिऊ, अन्ने माटे जे दिवस्ती प्रेक्टिस शरू करी त्यार्ती हमें लोको है, हमेशा डिजिटल कंसल्टेशन्स अन्ने डिजिटल प्लेटफोर्म ना उप्योग थी, होमियोपथी विशे नी माहिती लोको सुधी प विशे थोड़ू प्रकाश पाढ़ शो चोक्कस, डोक्टर जंकना, आमा इवी वाद चे के जियार्ती हमेशा काए क्लिनिक नी शरूबात करी ने, त्यारे मने ध्यानमा चे के एवकते हजू सोशेल मीडिया नवू नवू आवेली, अन्ने एवकते ब्लोग्स बहु आता, तो एक व्यक्ति हमने यूएस थे रिक्वेस्ट करेली, कि तमे आजे होमियों पे थी, इमाज ये कहीं पर करो चो, एवीशे आप ब्लोग राइटिंग थू जणा भी शको, एटले मैं आपणी भाषा माज गुजराती माज ब्लोग राइटिंग नी शरूवात करी, मैं शर यार बारवश पेला नी करो चो, जारे इंटरनेट एटलो बदू सामान ये नो तो, इतले माटे अमे लोगों एए समय, सोशल मीडिया, यूट्यूब, आब अध्धाना माध्यम ने साथे राखी ने, दर एक रोग माँ हमियों पती नो स्कोप शू, एवीशे माहिती हमियों e-clinic.com, करांके ये वक्ते इशब्द, एटले इंटरनेट, एवी माहिती हजू लोकों मा एनी पहुचवानी शरुवात थे गुजरात मा खास करी ने, त्यारे हमियों e-clinic.com नी शरुवात करी, अन्ने मने हजी पन याच्चे केनेडानू मारू पेललू पेशंट के जेने पेलू पैसा के मोकली एनो प्रश्ण थायो, गंसर्टेशन नाने, एमने पची एक एजनसी द्वारा खास ए गोठवान करे लिबाके कारन के वक्ते या e-commerce ए बहुच जानी तू सेग्मेंट नातू, आब आतमा अजू एक उमेरो एपन करू, के जेम पायोनीरिंग डिजिटल कंसर्टेशन मा थायो, एवीजरी ते घरे-घरे होमियोपैथिक दवा पोचती थायो, यहना माटे आ लोकडाउन ना समय ना उप्योग करी ने, वी जस्टाल्टेड आवर न्यू पोल्टल, कंसर्ट होमियोपैथ डॉट इन, अने एमां अमें लोको हवे अत्या अने एक्जेक केस नी नोट्स अमारा सुधी पोचे और क्लिनिक मा आवी ने जे प्रकार नी सारवार थायोचे एवी जे घरे मने सारवार मडी रे, यहना घेर मने दवाव मडी रे, आ प्रकार नी शरुवाथ पन जस्ट रीसेंटली विहें विगन विज अप कोई पन सदे पहला दॉक्टर पार्थ शुरुवात करीट ना किती आतो हमना लोगड़ाउन मा ओनलाइन कंसल्टेशन नू अमना स्टार्ट थे ऊचे पर दॉक्टर पार्थ वर्सो पहला जानू शुरुवात करना किती खूबबत सरस ने बहुत सारू माधियम चे कि तम्हें दुनिया ना लगबग घणा बदा तो आमा हमेपेथिक नो सू स्कोप सू छे अगर तम्हें थोड़ू एना प्रप्रकाश पाड़ो कि हवे सू स्कोप छे हमेपेथी नू चोकस हमेपेथी ना स्कोप ने चे ने हूं मुख्यत वे त्रोन एरियाज मा डिवाइड करीश एक चे ने एचे हमेपेथी फोर क्रोनिक डिजीजीजीज एले के जुना नमटता रोगों माटे हमेपेथी जे अत्यारे ओल्रेडी फोर्चुनेटली खुब वप्राइश है जे माँ खरजू आवी गियू सोर्यासेस आवी गियू के बाकी बदा जे कोई पन वर्षो थी तमने गेस, एसिड इरिटेबल बोवल सिंड्रोम ए प्रकार ना तमाम पेट ना प्रश्णों गणी है कि आपने सिस्टम बाइज नज जता बिजो जे मेजर स्कोप छे ने एचे हमियों पेती इन लाइफस्टाइल डिजीजीज जे आपडों आजनों एक अगत्यनों टोपिक पन चे एले के आ माटे होर्मोन माट था फिरफार खास करें डोक्टर गृवा फीमेल डिजीजीज माटे नी वात अल्रेडी आपनी साथे करी चुकिया चे के अत्यार ना PCOS के मेनोपोजल इस्यूस जेवाज बद्दा ने कारणे था ही रहा चे क्याक ने क्याक अपना लाइफस्टाइल ना जीवन माँ थाती तकलिफ हो माँ तो आवा रोजबरोधनी एक्यूट कंप्लेंस आ त्रोणे त्रोण एरिया जेवाजे जिमां होमियोपेती एक अती असरकारक अती सचोट अने जड़पी राहत आपी शके एवी क्षमता धरावती चिकित्सा पद्दती चे आप योग्यो होमियोपेतनों संपर करशो तो होमियोपेती आपने अब दाज रोग मां फाइदो आप्शेज मजाक मां उन तमने कहो ने तो उन दर्दीयम के के तमारी पासे आनी दवा होए वो पूचे ने वो जवाबा पूँ के कैंसर थी लई अने कोराइजा इतले के शर्दी सुधी जिटला पर रोग आवता हुए के पची ए थी लईने जेड सुधी मेडिकल टर्मीनोलोजी मां जिटला पर रोग आवता हुए होमियोपेती पासे आतमाम प्रकारना रोग नो असरकारक इलाज चे बहुत सरस्वात की दी पर जड़पी थी माने याद आयू कि एक्यूट ए एक्यूट केसेस मां तमारो सु अनुभाओ छे जी डोक्टर जन्तना जिम डोक्टर पायरती ओलेडी की दू कि होमियोपेती क्रॉनिक कंडिशन होए लाइफस्टार दारी कंडिशन होए के पची अक्यूट के एकदम ची तुरंत आवी पढ़नारी जे कंडिशन केवाई ए इने जयारे अमारी सारवार चालती होए ए दर्म्यान पर को जो कोई समस्य आवी चड़े छे तो एवा टाइम में पर अमारा द्वार आपाली दवा एमना घरे हाजर होए अन्ने एतली जडब थी जिमनी ए समस्यानों नाश करी सके एले एहेतू थी हम एक अलग-अलग किट बनावी छे जो हूँ नाम आपू तो फरस्ट ओफ ओल एक फेमिली किट होमियोगाड यू ए आखा फेमिली ने कोई पर आवी पड़नारी कंडिशन जे अक्यूट छे इनी सामें प्रोटेक करे छे होमियोगाड इमारा अलग-अलग अनुबवन आधारे एवी 20 दवा में जो हूँ जो हूँ जो हूँ जो हूँ जो पर व्यक्ति होमियोपेथी इमां विलीफ राखे छे जो ने पुतानी अक्यूट कंडिशन आपन होमियोगाड यूट जो हूँ आखास हूँ राखे ली छे एक किट अमारा दरेक पेशन पासे ओल्रेडी होयाच छे सब्सक्राइब करते हैं जरूर पड़ हमने फोन करें हमें तो हाजर अच्छी है घमें टैरेफोन उपर आया एक होमियोगाड ने केटनी वाद थे कि अमारी पासे लांबो समय थी व्यक्ति दवा लेती हुए और हवे लोकडाउन था है त्यारे जियारे दर्दी ने अच्छा नक्ति डायरिया था है आप कोवीड बाडो गाडो जानों छो कि त्यारे कोवीड शिवाईनी कंप्लेइन माटे डॉक्टर पासे जभूने कि मे चार गोडी दिवसमा त्रवन वकत बे दिवस लेलियो तमारो सोजो उत्री जशे दुखावो जत्तोरे शे कोई डोक्टर ने बतावा जवानी जरूर नथी चिंता न राक्षो सो खाली आरीते दर्दियों ने जे ए समय गाडा दर्मिया ना प्रकार नी कीट राकवाती जे राहत थाई जे सेम हेपन्स इन दे केस ओफ दी पेशेंट्स के जेलोको अब्रोड जे अमारा अब्रोड माँ चे ने आपे बहु शरुवात मासरवस बात करिये प्रमाने मने बू आनन्त हो जानी ने के जे गुड डॉक्टर शो चे ना व्यूवर्स मातर भारत मा के गुजरात मा ना थी विदेश मा थी हमने फीड़बेक्स आउता होई चे तो ए जे विदेश मा तो आ जे अबर के बहुत है एक पर चेट होई और रोद बर रोद रोद आवी तकलिफ होई और जे इनुपली दिल विद विद तो अगाइदन्स अने जिस अबर्यू इंपर्टन ती तो कॉन्यू जे तो पर ने अबरन ता अबात है हो मियो गाड़नी और अब्रन रोग एंपरन क्या इंजूरी थवी अथ्वा तो दानी मोटी शर्दी उद्रस के गेस्ट्रिक इंडराजेशन थाई जाऊंँ ए समस्या वो कॉमनली रहती हुए तो एवा समय पड़े खोमियो ट्रावेलर जे किटनु बोक्स इमना बेगमा पड़ियू हुए तो गमे तारे कहीं पौन समस्या होई अनि 3G किट में अगें जे वात करी ती पीडियाट्रिक हेल्थ सबंदी एक होमियो जेम्स करीने चे जे आनकलो बाड़क बहुं थाए त्यार्थी लेगने ए मैचे और आठ नव दस वरस्नु थाए त्यां सुदी जेटली पड़ समस्या बहु कॉमनली जे समस्या होमियो पेथी एकदम ती तुरंत इलाज करती होई चे अनि बहु बदा लोको अमारी आकेट राकी ने बहु संतोष अनुभावता होई चे अमने बहु बदा फिडबेक्स मले चे एले आकी जे एक्यूट्स नी जे वाद थे तो एनी पास एपर वी है विस्तार मां एटले बहु सारूर एत्तु होई चे ओंपेटिक दमारी आकी वाद मा एक्यूट मा जेम डोक्टर गृवाय जनावियो प्रमाने के सोल्यूशन तो छे पर मेडववू क्या थी करान के अवे अलग अलग विस्तार मां थी लोको आउता होई एक modern medicine ना एक एलोपैथ डोक्ट सामें एक होमियोपैथिक क्लिनिक मा पन एवी responsive services होई जोई है बहु जरूरी जह हूं आपने दसेक दीवस पेल्लानू जुदारन आपो तो रात रे अडी वागे एक पेशन्ट ए फोन करे लो आन्ने मारा थी ए फोन रिसीव न थे हो I would say this on camera तो मारा थी ए फोन रिसीव न पन अमारा क्लिनिक मा जे प्रमाने system जे प्रमाने इमेडियेटली दा फोन गोट ट्रांसफर्ड टू माय क्लिनिकल आसिस्टन डॉक्टर हर्ष बिजय दिवसे सवारे में ज्यारे रात रे अडी वागे पेशन्ट नो फोन जोयो एडले मैं तरत डॉक्टर हर्ष ने फोन कर जो आइडिया इस के वी मेक शूर बनियतियां सुधिये वो प्रहतना करिये के व्यक्ति नी हेल्थ ने लगतू कहीं पन था है यह होमियोपती थी अमारा माध्यम थी जो एव्यक्ति अमारी पासे आवी होय तो ए सॉल्व था यह खूबत सरस्वात की दी डॉक्टर ग्रीव मांकर्स क्लिनिक मां तमने अवेलेबल था से एज इमर्जनसी किट एज फरस्टेट किट तमें यूज करी सको छो क्यारे पर तमें तकलीफ मां हो तो हमें पर थीच लियो आत वाद थे एक्यूट कंडिशन्स नी जे मां पड़ो टॉपिक छे आज नो कि लाइफस्टाइल जे लेके रोज परोड ना जे अपरा डिजीज थाये चे स्पेशली तमारा लाइफस्टाइल ना काण ने जे तमें सफल थाओ छो आजकल ना घणा लोकों ने नानी उमर्थी थायरोड ब्लड प्रेशर वगेरा बद्धू आविज जाये चे तो एमा हमें परती बहु प्रस्टना चे डोक्टर जंकना अने एक डोक्टर पोतेज जियारे इंट्रव्यू करता हो एने त्यारेज स्वाभाविक्रिते आटलो योग्यवात लोकोसुधी पहुचाडवा माटे माध्यम बरी शके यहले आपने अभिनंदन पिल्ला तो आजे एमने लाइफस्टाइ अने कोवीड बची तो वर्क फ्रोम होमने काने बेठाडू पनो ए अतिशय वधी गई हुचे एतले व्यक्ति नू मोबिलीटी पन अतिशय गटी गई चे स्ट्रेस चे एक पैरेलल पाइट तरीके कंसिस्टेंटली आपनी साथे रहे चे अब धना सम्टोटल स्वरूपे आपना शरीर नी बदी जे सिस्टम चे खास करीने चया पचाय बगड़े एटले कोलेस्टरोल बदे डायाबिटेस आवे थाइरोइड ना प्रोब्लेम बद्धा साइको सोमेटिक मनने काने खास करीने ब्लड प्रेशर कॉमन मोस जोवा मड़े चे गाउट वारंबार जोवा मड़े चे एलर्जीज अत्यारना समय बहुच कॉमन चे विजा इवन इनफेक्ट सेक्शुल प्रोब्लेम्स एपन आधना समय नी अंदर अतिशय वध नथी एले आ बद्धा कारणे इवन सेक्शुल डिजीजीज पन मेल अने फीमेल बन्ने मा खूब बदी गया चे तो आ बद्धा जे अत्यारनी जीवन शैली ना आधार है जिटला पन रोग थाई रहा चे एमा होमियोप्रती अत्यां तसरकारक एटला माटे चे कि ए जे मूड थी आपना मूड मुद्धा ने मूड प्रश्णा ने समझी ने एक तो दवा आपाई नंबर वन अमारा क्लिनीक ने अंदर तो ए मूड प्रश्णा ने समझी आपाई जीवन शैली आधारित जे फेरफार इंडिकेट करवानों हो है एनू मार्क दर्शन पन आपाई बद्धी वस्तु जारे कॉंपलीमेंट थाये त्यारे हमेशा दर्दी ने फायदो थाये अचा हाँ हवे में पिल्दाज को यह प्रमानगी हमेशा साम्में हमेशा साइंटिफिकली वात करिये अचे एले कोई व्यक्तिनी कोलेस्ट्रोल नी दभा चालू है डाबिटीज नी कोई दभा चालू है तो आब अद्धा परिस्थिती मां हमें लोगों इमेडियेटली ने दभा बंद करवानू अमारा तरप ती क्यारे नदी केता पर साथे हमेशा लई शकाए चोकस लई शकाए जनरली हाव वी फंक्शन इस के हमेशा जे कोई दभा चालू है यहनी साथे हमियोपेथिक दभा एं युळ शकाएं अज और इनृ शबुद्ध है यह कृट खुबत सरसकी दू कांके मेजिक पिल्ज थी अगलोंゃ क्रोनिक डीजिज लेके लाइफस्टाइल डिजीज जे तम्हें वर्सों थी दवा लई रहा चो ए दवा ने जो आपने बंद करी सकाए आने पर्मनेंटली कोई पन दवा लेवा नी जरूर ना पड़े तो एना थी वदार असरकारक सू होई सके हमें पेथी मां डॉक्टर ग्रीवा नुए कजी क्वेश्टन पूछीज के हमें पेथी दवा ओ थी तमें सारवार तो आपोच छो पर साथे साथे डॉक्टर ग्रीवा एक रेकी हीलर छे तो रेकी नूँ सूरोल छे आप सारवार मां पर साथे साथे जो एवा एवी दरेक व्यक्ती रेकी एला के नेचल एनर्जी हिलिंग थेरपी द्वारा पन जो एक उर्जानों संचे लेती होई छे तो एवा केसिस में बहुत जर्पी रिजल्ट्स मरता होई छे ये मारा चला दस बार वरशना रेकी हीला तरकेना पर साथे लेकी लेता होई छे एवा घणाखारा केसिस के जेलोको मां स्ट्रेस बहुत प्रोमीनली जो आमड़तों आधना अदुनी समय में बहुत कोमनली जो आमड़े छे स्ट्रेस द्वारा उत्पन थाती कोई पर मन शरेनी अवस्था जे पर डिस्टरबंस छे एपर आर प्रोसेस जी एमने कई पर मेडिसेंस अपाये छे एनी असर जर्पी बने छे तो टूंक मां जो कहूं तो वैश्विक एनरजी जे अटली बदी ड्रक मात्रामा अवेलेबल छे एमानों केटलोक भाग आपणा माधियम ती एक हिललत तरीके कोई व्यक्तिनी उर्जाने हकारत मकता तरफ लई जवामा इनना मन सरेने स्वस्थ राखवामा अने ओवरोल भविश्य मेंनी हेल्थ तकी रहे प्रिजर्ड रहे ए माटे नी बधी अवस्ताओ रेकी दवारा खूब सुन्दर रते प्राप्त थती हुए चे आने डॉक्टर पार्थ जे मल्टी थरापी आपे अने साथ हे मेडिटेशन क्यूरेटर पन चे तो आप बनने वस्तुने तम्हें तमारी प्रेक्टिस साते के वी ते सांक्रों चो जो स्वस्थ रेवू हुए ने तो जेम शरीर साचवी एने मन पन साचवू पड़े एटले मेडिटेशन अने संगीत खास करीने भारतीय शास एनी आपड़ा मनू पर खुब असर छे माटेज म्यूजिक थेरेपी के अवेकन नामनी एक मोबाईल एप्लिकेशन द्वारा मेडिटेशन एनू सत्त ज्यारे व्यक्ति ने एने अपाए एने कारणे दर्दीना जे स्वस्थ थवानी जे प्रोसेस चे ए बहु जड़पी ब के पचि आप फिमेल छो अने आपने हॉर्मोन सबंदित के मासिक सबंदित कोई पर समस्या रहे छे के पचि यह वो क्रोनिक डिजीज जे आपने छोड़तो ना थी सोरियासेस, लाइकन प्लेनस, एकजीमा के पचि कोई पर डाइजेस्टिव प्रोब्लेम्स, एसिडिटी, एस वारंबर आवता रिफ्लक्सेस के पचि सांधानी कंप्लेन्स जनके रुमेटोईड आर्थ्राइटेज के ओस्टियो आर्थ्राइटेज के पचि गाउप्ट के आपना बालक ने प्रतिकारता सबंदित के अन्ये कोई पर समस्या रहे छे के पचि आप लाइपस्टाइल डिजीजीजनों सिकार छो जनके डाइबेटेज, थायरोईड, कोलेस्टेलोल नी लगती तक्लीफ हो के पचि अन्ये कोई पण एवो डिजीज जे आपने छे कैंसर पण छे के पचि सामान्य विजी रोजबरोदनी तक्लीफ पण छे अब द्धानों समाधान एक अज होम्य अन्ये शर्णाम पर एकज डॉक्टर मांकर्ज होम्यो क्लिनिक खाते सारवार मां व्यक्ति ना रोग ने एना मूर्थी समझवा मां आवेचे और प्रक्रूति ने वडखवा मां आ पचि और जरूरी दबाओ प्रिस्क्राइब कर आपा मां आवेचे या दबाओनी क्वाले पुण अनुसोराव आवे चे जीवन प्रक्तियनों द्रस्टिकों लाइपस्टाइल कांसेलिंग अने एनी साथे साथे म्यूजिक थेरेपी अब दूज ज्यारे कॉंप्रिहेंसिवली अपाए त्यारेज अमें ब्लेस्ट चीए एवा हजरो दर्गियों थी के जेमने साचा आर्थमा स्वास्थियनी अनुभूती अमें अपावी शक्या चीए तो आँएपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस्टाइपस् झाल झाल